आप तक पहुँचा रहे हैं और इस वक्त की बड़ी ख़बर आपको दे दें सचिन पाइलट के पोस्टर को हटाया गया है PCC दफतर से ये बड़ी अपडेट सामने आ रही है PCC दफतर से सचिन पाइलट के पोस्टर हटा दिये गये हैं कॉंग्रस कारकरताओं ने सचिन पाइलट के ये पोस्टर हटाये हैं और रगवीर मीना को नया PCC चीफ बनाया जा सकता है ये एक लगातार खबर सूतरों के अवाले से सामने आ रही है और सबसे बड़ा अपडेट ये कि सचिन पाइलट के पोस्टर PCC दफतर से उतारे गये हैं कॉंग्रस कारकरताओं की तरफ से इन पोस्टर को हटा दिया गया है तस्वीरें भी मैं आपको दिखा दें जहां से तस्वीरें ये बताती हुई कि किस तरीके से सचिन पाइलट के पोस्टर को PCC दफतर से हटाया जा रहा है यानि वो तमाम चीजें अब कई ना कई ग्राउंड पर पूरी तरीके से साबित होती हुई सही होती हुई जिसे लेकर अभी तक सिर्फ आशंकाएं थी यानि एक बड़ा एलान कुछी देर के बाद क्योंकि अभी थोड़ी ही देर में केंद्रिय नेत्रत्य के जो कॉंग्रेस के नेता पहुँचे हुए है जैपर उनकी तरफ से प्रेस कॉंफरेंस की जानी है जिसमें आजमाकन होंगे इसके अलावा जो लगाता नेताओं के पहुँचने का सिलसला है वो भी केसी विणू गोपार कुछी देर में पहुँचेंगी 11-40 का वक्त यहां पर बताया गया है साथी जो प्रेस कॉंफरेंस यहां पर अजमाकन और साथी साथ सुर्जवाला की तरफ से की जाएगी उसमें ये एलान क्या हो सकता है इसका इंतजार कहीं ना कहीं बिल्कुल देखिए ये बड़ी खबर दर्शोकों तक पहुँचा रहे है PCC दफ्तर से सचिन पालेट के पोस्टर को हटा लिया गया है और ये ही PCC चीफ देखिए वो पद है जिसको लेकर ये पूरा घमासान जो है पूरा जो घटनकरम है वो शुरू हुआ चुकि ये खबर सामने आई कि PCC चीफ बदला जा सकता है और इसी को लेकर सचिन पालेट की नाराजगी सामने आई और उसके बाद अब ये बड़ी खबर और ये संकेत देते हुए कि सचिन पालेट के लिए कॉंगृस में तो आप जो रास्ते है वो बन्धों चुके है ये सचिन पालेट के लिए एक बहुत बड़ा जटका यहाँ पर माना जा सकता है कॉंग्रिस कारकरताओं ने सचिन पालेट के पोस्टर को हटा लिया है और ये खबर सामने आ रही है कि रगुवीर मेना को नया PCC चीफ जो है वो अब बनाया जा सकता है एक्स्लूजिव तस्वीरे भी आपको दिखा रहे है किस तरीके से PCC दफ्तर से जो पोस्टर है वो हटा लिये गए है रिकॉर्ड सचिन पालेट ने बनाया इतने ज़्यादा समय तक रहे दिनेश श्रीमाली साब हमारे साथ यहाँ पर बने हुए है ग्राउंड जीरो पर जी मीडिया समवादा था भी पलपल की जानकारी हमें यहाद पर पहुचा रहे है दिनेश श्रीमाली साब क्या यह कॉंग्रेस में पालेट युक का अंत है नई जिस परकार से भारती जनता पालेटी सुरू से विवाद बेदा करके राज़ेस्तान में सत्ता हत्याने का काम जो कर रही थी उसके मनसुबे आज ओपन हो गए जनता के सामने आ गए है अब हाई कमान जो आदेश करेगा राज़ेस्तान की जो कॉंग्रेस पाल्टी है हम सब जो कारी करता हैं उनके आदेश की पालना करेंगे उनके आदेश से सामत होंगे क्योंकि हम 5 साल खुनपसी ने से सिज़ाई करके पाल्टी को चलाते हैं और हम कारी करताओं के साथ में किसी भी प्रकार का अगर कोई नेता भागने का है या छोडने का काम करता है तो हमें बड़ा दुख होता है हम हाई कमान पे आस्ता भ्यक्ते करते हैं असुग ललोजी की नेत्त में आस्ता भ्यक्ते करते हैं और हम चाते हैं कि कॉंग्रेस की सरकार रहे कॉंग्रेस जनीत के मुद्दों पे जनता के इतों के लिए कारी करती रहे गुपाल बहिती साब क्या है ये पाइलेट यू कांथ है कॉंग्रेस पार्टी के अंदर ये मान लिया जाए ये पोस्टर स्पार्टना क्या है? पूरी निष्टा से पूरी कॉंग्रेस पार्टी को एक जूट रखके काम किया, चलाया, सरकार चलाई, मैं तो अचमा ये करता हूँ कि जिस अच्छोग गैलो सरकार की एक के बाद एक तीन बार पदामन्दी तारीब करें, उस सरकार को गिर्णा का सब्सक्राइब करें, ये इसका मतलब इनको अपने नेता पर विश्वासती है, और जिस परकार से आज जो बत फिर रिपिट कर रहा हूँ, कि जिस परकार इंकम टेक्स करें उन चापे मारे, अरोडा जी के घर पे, धर्मन अठोड जी के घर पे, ये सद्ध करता है कि बीजेपी की रस्षत्ता के लि जनता के वोड का अपमान, वोई पार्टी करें, कितनी अंकार इस पार्टी को हो गया, बीजेपी को, इस पर पार्टी को बचार करना चाहिए, और इसके लिए पधान मंत्री को